ज़्यादा कमाने की इच्छा अगर आपके भीतर भी है तो क्या Mahindra आई मैक्स आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है? यही परखने की कोशिश है इस वीडियो में। मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं Ask CarGuru, जहां मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं Mahindra आई मैक्स सिटी 1.4 का एक डिटेल्ड Review. क्या ये सच में कमाऊ पूत है या सिर्फ बातें ही बातें हैं? और साथ ही परखेंगे इसकी लोड बेरिंग कैपेसिटी और परखेंगे इसके वैल्यू फॉर मनी एस्पेक्ट को, क्योंकि इसकी कीमत स्टार्ट होती है एट लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज से इस वेरिएंट की। Mahindra Bolero iMax फ्रंट से देखने में काफ़ी मस्कुलर ग्रिल है, वही Mahindra का सिग्नेचर स्टाइल ग्रिल है। यहाँ पर टोइंग हुक मौजूद है। ऊपर आपको हेडलैम्प असेंबली मिलती है जिनमें हेलोजन मेन हेडलैम्प है। इधर कॉर्नरिंग में हेल्प के लिए भी आपको लैंप दे रखा गया है। इधर इंडिकेटर मौजूद है और ठीक नीचे आपको फॉग लैंप लगाने की जगह दे रखी गई है। देखने में मस्कुलर मैचो नजर आती है। हालांकि इसकी हाईलाइट जो है वह साइड से लगनी शुरू हो जाती है, क्योंकि यहाँ मिलते हैं आपको 15 इंच के व्हील्स, जिस पर आपको मिलते हैं 215 70 प्रोफाइल्स के टायर, जिनकी रोड पर पकड़ भी ठीक है, क्योंकि यह लोड बेरिंग कैपेसिटी के हिसाब से डिजाइन किए हुए हैं। यहाँ पर मिलती है Mahindra मैक्स पिकअप की बैजिंग, इंडिकेटर यहाँ भी मौजूद है। इसके अलावा बड़े मजबूत से डोर हैंजर्स दे रखे गए हैं, बड़ी साइज का ORVM, जिससे बाहर देखना, किनारे पे गाड़ी लगाना बहुत आसान हो जाता है। ऊपर से गाड़ी में चढ़ने के लिए आपको नीचे स्टेयर भी दे रखा गया है, जिस पर पैर रखकर आप आसानी से ऊपर चढ़ सकते हैं और डोर भी मजबूत है। यहाँ पर आपको सिटी 1.4 की बैजिंग मिलती है। ओवरऑल यह हिस्सा देखने में अच्छा लगता है, मगर इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है 185 mm, यानी खराब रास्तों पर ले जाने के लिए यह रियली बेहतरीन ऑप्शन है। अब बात करें इसकी जिससे आप कमाने में मदद पाते हैं, यानी इस बे की। और यहाँ पर आपको मिलता है 8 इंच लॉन्ग बेस, जिस पर आप 1.4 टन कैपेसिटी का सामान कैरी कर सकते हैं इस वेरिएंट में। और मेरे हिसाब से यह रियली बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि यह इतना लोड है जिससे आप ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। आगे और पीछे दोनों तरफ आपको लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन सेटअप दे रखा गया है, ताकि मजबूती और भारी सामान को ले जाने में आपको दिक्कत का सामना ना करना पड़े। और ये काफ़ी रोबोस्ट भी है। पीछे की तरफ आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर Mahindra का बैज नज़र आता है। इधर आपको टेल लैंप दे रखे गए हैं, जिसमें ब्रेक लाइट भी मौजूद है, रिवर्स और इंडिकेटर के साथ में। खोलना बंद करना दोनों ही बड़ा आसान है। आप चाहें तो इसको बड़ी आसानी से खोल करके सामान लोड कर सकते हैं और ऊपर से बंद करना भी बहुत आसान है। और यह काफ़ी मजबूत हिंजेस के साथ में आता है। और बात की जाए इस साइड तो यहाँ पर आपको मिलता है डीजल भरने की जगह। और हाँ, डीजल से याद आया, यह काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट भी है। बात करूंगा ड्राइविंग पोर्शन में कि यह कितना बचत भी करता है आपको चलाते समय। भीतर आना और जाना दोनों बड़े आसान है। और यहाँ इंटीरियर की बात की जाए तो आपको थोड़ा सा ताजुब होगा, क्योंकि यह इंटीरियर रियली एक पिकअप ट्रक के लिए काफ़ी अच्छा है। यहाँ आपको सॉफ्ट मटेरियल से बनी हुई रबराइज्ड स्टीयरिंग मिलती है। हालांकि इस पर कोई कंट्रोल्स नहीं है सिवाय हॉर्न को अगर हम छोड़ दें तो। और इस साइड आपको वाइपर के कंट्रोल्स, इस साइड लाइट के कंट्रोल्स मिलते हैं। सामने आपको जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसके भीतर आपको आरपीएम मीटर मिलता है। इसके अलावा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट पैनल, जिसे एमआईडी भी हम कह के बुलाते हैं, वह यहाँ पर मौजूद है। उसमें भी काफ़ी इंफॉर्मेशन मिल जाती है फ्यूल के बारे में, और साथ ही टेम्परेचर गेज भी यहाँ मौजूद है। यह छोटा सा टच स्क्रीन आपकी हेल्प करता है म्यूजिक सुनने में, उसके एक्सपीरियंस में काफ़ी मदद मिलती है। नीचे आपको 12 वोल्ट सॉकेट मिलता है जिससे आप अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर हैजर्ड का बटन दे रखा गया है, यहाँ भी थोड़ा सामान रख सकते हैं और पकड़ने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ भी वैसे ही पकड़ने के लिए, और इस जगह पे मैंने अपना मोबाइल रखा हुआ है। बिल्कुल वैसे ही सब कुछ नीट एंड क्लीन मौजूद है। सीट काफ़ी अच्छी है और इसको हाइट से एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इस पर आपको 3 पॉइंट सीट बेल्ट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ भी आपको दो लोगों के बैठने की जगह मिलती है, जिसमें बीच वाले पैसेंजर्स के लिए तो नॉर्मल लैप बेल्ट है, और जबकि इस साइड वाले पैसेंजर्स के लिए 3 पॉइंट सीट बेल्ट का ऑप्शन दे रखा गया है। फिलहाल इन सीटों के ऊपर कवर चढ़ा हुआ है। यहाँ पर आपको ओ आर वी एम जैसे कि बाहर दे रखा गया है वैसे ही I R V M मौजूद है, मगर इस पर डे नाइट का ऑप्शन नहीं है। एक और बड़ी कमी यह बुरी तरह वाइब्रेट करता है, इसको थोड़ा सा सॉलिड होना चाहिए ताकि वाइब्रेशन ना हो और हमारी निगाह में बिल्कुल सब कुछ बढ़िया सा दिखाई दे।
बाकी सनवाइजर रेगुलर की तरह मौजूद है और कोई खास ऐसी चीज़ नहीं जिसके बारे में अलग से टिप्पणी की जाए। हाँ, मुझे यह पोजीशन काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि इससे बड़ा अच्छा कमांडिंग व्यू मिलता है और आपको नीचे देखने में भी काफ़ी हेल्प मिलती है। बिल्कुल टायरों के पास तक आप यहाँ से देख सकते हैं, जो बहुत काम की चीज़ है उन लोगों के लिए जिन्हें पतली पतली गलियों से निकलना पड़ता है। अब चलते हैं ड्राइव पर, वहीं आपके साथ शेयर करता हूँ कितनी मज़ेदार है यह चलाने में।
Mahindra bolero max pickup, अगर इसके ड्राइव के बारे में बात की जाए तो मेरा पर्सनली मानना है विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है, जिससे पतली गलियों से निकलने में आपको दिक्कत नहीं होगी। ऊपर से आपको ओ आई वी एम से भी काफ़ी अच्छा व्यू मिल जाता है, I R V M से मिलता है लेकिन ये हमेशा हिलता रहता है तो कुछ समझ में आता नहीं है। ये एक माइनस पॉइंट है। स्टीयरिंग का पकड़ अच्छी है और सिटी में काफ़ी लाइट है, यानी आपको चलाते समय इजी रहेगा, थकान महसूस नहीं होगी। हाँ, स्टीयरिंग फीडबैक अच्छा हो सकता था, लेकिन यह कोई पैसेंजर व्हीकल नहीं है जहाँ पर इस चीज़ पर ज़्यादा गौर किया जाता है। लेकिन ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि यह एक अच्छा स्टीयरिंग है। अब बात करें इसके कंफर्ट की, कंफर्ट तो बहुत अच्छा नहीं, लेकिन नॉट बैड एट ऑल. फिर भी मैं कहूँगा एक कॉमर्शियल व्हीकल की ज़रूरत के हिसाब से अच्छा है। यहाँ पर आपको सीटिंग पोजीशन हाई है, जिसकी वजह से दूर तक दिखता है, नीचे तक दिखता है, जो सबसे अच्छी बातों में से एक है। हर चीज़ आपके रीच में है, यह भी दूसरा प्लस पॉइंट है। क्लच काफ़ी एवरेज है, ना ये बहुत लाइट है, ना ये बहुत हल्का है और ना ही इसे चलाते समय आपको किसी तरह की दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। इस ट्रक में सबसे अच्छी चीज़ जो है वो ये कि मैं इसे ट्रक कहता हूँ क्योंकि यह पिकअप है और इसे इंटरनेशनली मार्केट में भी ट्रक कह के बुलाया जाता है।
Mahindra bolero pickup में अगर इंजन की बात की जाए तो मिलता है आपको 2.6 लीटर का 4 cylinder M2DI diesel engine, और ये वही डीजल इंजन है जो कभी स्कॉर्पियो की जान हुआ करता था। यह देता है आपको 71 PS की पावर, 200 एनएम भारी भरकम टॉर्क के साथ, और चलाते समय इसका मजा आपको मिलेगा। थोड़ा नॉइजी है लेकिन यह एक्चुअल में एक पिकअप है, तो यहाँ पर आप वैसे कंफर्ट रिफाइनमेंट की उम्मीद नहीं रखते हैं जैसा कि पैसेंजर व्हीकल्स में रखते हैं, मगर दम की बात आएगी तो इसके दम का कोई जोड़ नहीं है। आइए चलते हैं ड्राइव पर, वही आपको बताता हूं कितना दमदार है यह डीजल इंजन।
देखिए, 1400 आरपीएम से यह टॉर्क शुरू हो जाता है और 200 एनएम का टॉर्क 1400 आरपीएम से मिलता है, तो आपको चलाने में भी मज़ा आने लगता है कि यार टॉर्क तो हमेशा ही मौजूद है, चाहे स्पीड स्लो हो या ज़्यादा हो, और वह बात इसको दूसरों से बेटर भी बनाती है कई मामलों में, क्योंकि उससे सामान भर के ढोना ज़्यादा इजी हो जाता है bolero maxx के साथ। और ऊपर से इस इंजन का तो कहना ही क्या, हाँ, फ्यूल efficiency की बात आए तो मैं ज़रूर कहूँगा कि यह थोड़ा और बेटर हो सकती थी। जैसे कि यह सिटी में हम मुझे जब मैं लोड के साथ इसे टेस्ट करा तो मुझे यह 11 टू 12 की मिल रही थी, जबकि नॉर्मल कंडीशन में यह 16, 15, 16, 15 की दे देता है फ्यूल efficiency, जो बहुत अच्छी फ्यूल efficiency कही जाएगी। हालांकि क्लेम तो 17 प्लस का है, उतना तो नहीं, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा है। और आज की कंडीशन में मैं ये कह सकता हूँ कि यह अच्छा फ्यूल efficiency कही जाएगी। तीन लोगों के बैठने की भी अच्छी जगह है, स्पेस की कोई कमी नहीं ड्राइवर केबिन में। और मेरे हिसाब से एक एसी ज़रूर होना चाहिए इस तरह के पिकअप में, ताकि और ज़्यादा मेहनत से काम किया जा सके और लोगों को ज़्यादा कमाने का, ज़्यादा देर तक काम करने का मौका मिल सके, ख़ास तौर से नॉर्थ इंडिया की गर्मियों के सीजन के समय। गियर जो कि थोड़ा सा लॉन्ग है, लेकिन कॉमर्शियल व्हीकल चलाने वालों को कभी इस चीज़ को लेकर परेशान नहीं होना पड़ता है और इसीलिए वो इस चीज़ को इग्नोर करते हैं। हालांकि पैसेंजर व्हीकल वाले लोग ज़रूर इसको नोटिस करेंगे, मगर हमने बताया ना कि यह कॉमर्शियल व्हीकल है और सिटी ड्राइविंग में अगर आपको यू टर्न लेना है तो 5.5 मीटर का इसका टर्न है और आपने देख लिया कितनी आसानी से मैंने यू टर्न ले लिया है। और यही सब चीज़ें तो इसको दूसरों से अलग बनाती हैं। ओवरऑल मैं कहूँगा यह एक अच्छा पिकअप है। कुछ कमियों को मैं ज़रूर नोटिस कराना चाहूँगा, जैसे कि स्टीयरिंग फीडबैक थोड़ा और बेटर होना चाहिए था, केबिन में एसी की सुविधा अवश्य होनी चाहिए थी, आईआरवीएम को रोबस्ट होना चाहिए था ताकि ये कांपे नहीं ड्राइव करते समय खराब रास्तों पर और आपको एक अच्छा व्यू मिल सके। ये कुछ कमियां अगर इसकी और दूर हो जाए तो मेरे हिसाब से यह एक बेहतरीन ट्रक में से एक है और इसके लिए इसकी तारीफ़ करना बनता भी है। चलिए बाकी बातें करते हैं कंक्लूजन में कि क्या आठ लाख बाईस हजार रुपये कीमत इसकी जस्टिफाइड है और जिसे आप केवल पच्चीस हजार रुपये देकर बुक करा सकते हैं, है ना कमाल की बात।
Mahindra Bolero I Max pickup की अगर बात की जाए तो company claimed fuel efficiency 17 kilometre per litre की है और यह आपको मिल भी जाती है अगर आप इसे अनलोडेड ड्राइव करते हैं तो। लेकिन जैसे ही इस पर वजन पड़ता है वैसे ही इसका एवरेज भी गिरता है और वह पहुंच जाता है 11 टू 12 किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल efficiency के साथ। और मेरे हिसाब से वह भी काफ़ी बेहतर है, चूँकि इस समय डीजल के जो रेट चल रहे हैं उसके हिसाब से आप लगभग एट टू नाइन रुपीज़ किलोमीटर आसानी से खर्च करते हैं और यही इसकी सबसे बड़ी खासियत है। दूसरी, Mahindra का बेहतरीन सर्विस नेटवर्क और क्वालिटी रोबस्ट बॉडी, जिसकी वजह से सालों साल यह ट्रक आपका साथ निभाएगा। और शायद इसी वजह से मैं कहता हूं 8.22 लाख रुपीस जो कि इस वेरिएंट की कीमत है, उसमें यह रियली एक बेहतरीन ऑप्शन बन जाता है। तो फिर खरीदने से इनकार शायद नहीं कर पाएंगे आप। और इसीलिए कहता हूं जो ज़्यादा कमा के देता है वही होता है हमेशा के लिए आपका साथी। ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी लिखिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। अगर आप मुझे YouTube पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में दी हुई नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलिएगा। और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कीजिए, लाइक करना ना भूलिए। और इंस्टाग्राम पे तो एक से एक बेहतरीन रील मिलती ही रहती है आपको।